राजनीति कैसे आपको पंगु बना देती है, राजनीति कैसे आपको बहरा बना देती है, राजनीति कैसे आपको गूँगा बना देती है, आज यह खबर आप अंत तक देखिए, आपको खुद समझ में आएगा। आज दिल्ली के अंदर कई सारे खिलाड़ियों ने धरना प्रदर्शन किया, शाम को प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इन खिलाड़ियों ने, और इन खिलाड़ियों में स्पेशली विनेश फोगाट ने कहा कि मैं रोजाना मरने की सोच रही थी। ऐसी हालत है जो खिलाड़ी ओलंपिक खेल चुके हैं उनकी, जो खिलाड़ी देश के लिए सोना जीत चुके हैं, उन्होंने आज बड़े गंभीर आरोप लगाए। मैं एक एक करके सारी चीज आपको सम, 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 समझाऊँगा, सुनाऊँगा, लेकिन आप सोचिए जरा, ये विनेश फोगाट बबीता फोगाट की सगी बहन है। अपनी सगी बहन के लिए बबीता फोगाट आज खड़ी नहीं हो पाई, बोल नहीं पाई, एक शब्द तक कह नहीं पाई, और एक साथी खिलाड़ी के लिए भी कुछ नहीं कह पाई। और यही बबीता फोगाट लगातार मुसलमानों के लिए, जमातियों के लिए, विपक्ष के नेताओं के लिए ना जाने क्या क्या अनाप शनाप जो है बयान इनके मिल जाएँगे आपको ट्विटर पर जरा खंगालने की देर है। मैं वो दिखा करके आपका टाइम खराब नहीं करना चाहता, मैं नई खबर पर बात करना चाहता हूँ। और जिस फेडरेशन के अध्यक्ष के ऊपर आज विनेश फोगाट ने और तमाम खिलाड़ियों ने आरोप लगाए हैं, बृजभूषण के ऊपर, बृजभूषण के ऊपर जो आरोप लगाए हैं, यही बृजभूषण कुछ ही दिन पहले योगी आदित्यनाथ की सरकार की पोल खोल रहे थे। तो कड़ियाँ कहाँ से कहाँ पर कौन सी कड़ी जुड़ रही है, खबर को आप आखिरी तक ये देखिए, अंत तक देखिए, आपको बहुत कुछ समझ में आने वाला है। पहले देखिए विनेश फोगाट क्या कह रही है। पहलवान विनेश फोगाट ने रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष बृजभूषण पर, बृजभूषण सिंह पर लगाए यौन शोषण के आरोप। तो यौन शोषण के आरोप लगा रही है एक खिलाड़ी फेडरेशन के अध्यक्ष के ऊपर। और बृजभूषण सिंह कौन है? भाजपा के सांसद है बृजभूषण, ये उत्तर प्रदेश से। देखिए तस्वीर आप बृजभूषण की और ये विनेश फोगाट के साथ साथ दोनों तस्वीरें आप देखिए। और बृजभूषण जो है वो क्या कुछ कह रहे थे वो मैं आपको आगे बताऊँगा, लेकिन पहले विनेश फोगाट को सुनिए आप। विनेश फोगाट जो है वो कह रही है कि उन्होंने इस बारे में पीएम मोदी को बताया था, पता नहीं कि अब वो बृजभूषण मुझे जिंदा रहने देगा या नहीं रहने देगा, लगातार जान से मारने की धमकियाँ आती रहती हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक को बता चुकी है ये विनेश फोगाट, और फिर ऐसी हालत है। विनेश फोगाट ने आरोप लगाया कि महिला पहलवानों को कई तरह की परेशानियाँ होती है, कुश्ती अध्यक्ष के द्वारा महिला खिलाड़ियों का शोषण किया जाता है, फेडरेशन खिलाड़ियों पर जबरदस्ती बैन लगाती है जिससे खिलाड़ी खेल न सके, किसी भी खिलाड़ी को कुछ भी होता है तो उसके लिए जिम्मेदार कुश्ती संघ के अध्यक्ष होंगे। अब दो तीन चीजें आप समझिए। एक महिला खिलाड़ी जो ओलंपिक खेल के आ चुकी है उसने आरोप लगाए, यौन शोषण के आरोप लगाए हैं, जान से मारने की धमकी के आरोप लगाए।
यहां पर बात हो गई। अब जरा सुनिए, जान से मारने की धमकी खिलाड़ी के बारे में दी जा रही है, एक खिलाड़ी का यौन शोषण के बारे में सब कुछ हो रहा है, और हमारे खेल मंत्री साहब कहां हैं? कौन है खेल मंत्री? जानते भी नहीं होंगे बहुत सारे लोग तो, लेकिन हम कहेंगे ना गोली मारो डैश डैश डैश, सबको ध्यान में आ जाएगा। अनुराग ठाकुर साहब का विभाग है ये, उनका मंत्रालय है, वो कहां पर हैं? गोली मारो डैश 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 कहां पर है वो? दूसरी बात, एक महिला खिलाड़ी ऐसी शिकायत कर रही है, हमारी माननीय सांसद स्मृति ईरानी जी कहां पर है? अगर किसी विपक्ष के नेता पर आरोप लगते तो तब देखिए क्या हालत होती, एक से एक सारे सड़क पर आ जाते, सारे क्या क्या करते कि खिलाड़ी के साथ में ये कर दिया वो कर दिया ऐसे वैसे। लेकिन अब सब कुछ राजनीति, कैसे राजनीति के तहत स्मृति ईरानी चुप, अनुराग ठाकुर चुप, बबीता फोगाट चुप, तीनों के तीनों, कोई अपने पद के लिए नहीं बोल रहा, कोई अपने बहन के लिए नहीं बोल रहा, कोई अपनी साथी खिलाड़ी के लिए नहीं बोल रहा। यह है राजनीति। अब यहां पर यह बात हो गई। अब बबीता फोगाट का देखिए जरा, बबीता फोगाट क्या कर रही हैं? बबीता फोगाट का एक ट्वीट नहीं है और यह स्क्रीनशॉट है बबीता फोगाट के। वो मोदी के सात घंटे पहले, पांच छह घंटे पहले जब मैं खबर रिकॉर्ड कर रहा हूं तो पांच छह घंटे हो गए उस बात को जब उन्होंने बयान दिया था। और बबीता फोगाट जब जो है वो मोदी के बारे में कैंपेन करते हुए उनको रीट्वीट कर रही थी अमित मालवीय और तमाम इन लोगों को। आखिरी ट्वीट के स्क्रीनशॉट है ये। अपनी बहन के बारे में, अपने एक साथी खिलाड़ी के बारे में एक शब्द नहीं लिख पाई, जो विपक्ष को, जाम जमातियों को और मुसलमानों को ना जाने क्या क्या कहती हैं, लेकिन अपनी बहन के लिए एक शब्द तक नहीं आया। जब उनकी बहन खुद कह रही है कि मेरे साथ में ये हुआ, उनकी बहन दिल्ली के जंतर मंतर की सड़क के ऊपर बैठ करके रो रही है। अब तीसरी चीज पर आइए, तीसरी चीज पर आइए। ये आज जो बृजभूषण है, यूपी तक की खबर है, यूपी तक की खबर आप देख लीजिए। बृजभूषण सिंह ने क्या कहा सुनिए। बृजभूषण सिंह कह रहे हैं कि विनेश फोगाट ने जो आरोप लगाया है, क्या कोई सामने, क्या कोई सामने है जो कह सके कि फेडरेशन ने किसी के साथ एथलीट का उत्पीड़न किया हो? यौन उत्पीड़न की कोई घटना नहीं हुई है, अगर ऐसा हुआ तो मैं फांसी लगा लूंगा। अब देखिए कौन सच्चा कौन झूठा, इस मच्छ इस तालाब में कौन कैसा है कौन कैसा नहीं है, यह पता लगाना बड़ा मुश्किल काम है। अब बृजभूषण कह रहे हैं कि अगर ऐसा हुआ तो मैं फांसी लगा लूंगा। अब इससे बड़ी बात क्या? और ये इन्होंने कहा है कि ये विनेश फोगाट से पूछना चाहता हूं कि ओलंपिक की ओलंपिक में कंपनी के लोगों वाली पोशाक क्यों पहनी थी? अब वो ओलंपिक के अंदर जो है, अगर फेडरेशन के नियमों के बाहर जाकर के अगर कोई पोशाक पहनी है तो उसका एडवर्टाइजमेंट का कितना पैसा लिया होगा।
और मैच हारने के बाद में मैंने केवल उन्हें जो है वो प्रोत्साहित और मोटिवेट किया था। ये बात जो है ये कह रहे हैं। ब्रजभूषण कह रहे हैं कि यौन उत्पीड़न एक बड़ा आरोप है, जब मेरा नाम इसमें घसीटा गया है तो मैं मैं कैसे कार्रवाई कर सकता हूं, मैं जांच के लिए तैयार हूं। मैं जब मैं तो कार्रवाई कर नहीं सकता क्योंकि मैं तो खुद ही जो है वो आरोपी बनाया गया हूं, तो मैं जांच के लिए तैयार हूं। अब जो है इसमें चौथी बात सुनिए, ये देखिए आप, ये जो है वो 14 अक्टूबर 2022 की खबर है, अब से करीब दो ढाई महीने पहले की। जुबान बंद है, खोलेंगे तो बागी कहलाएंगे, अपनी सरकार पर बरसे बीजेपी सांसद बृजभूषण। बृजभूषण जो है वो गए थे और कहा था उन्होंने जाकर के अपने संसदीय क्षेत्र के अंदर कि ऐसे हालात है, बाढ़ आई हुई है, कोई देखने वाला नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। वीडियो है वो बाकायदा वीडियो आप पहले चैनल पर देख चुके हैं, मैं आपको दिखा चुका हूं। सोच करके देखिए किस तरह से कहां कहां से कौन कौन सी चीजें चल रही हैं। सब कोई सब कुछ देख रहा है, लेकिन हर कोई कैसे अपनी राजनीति के तहत और कैसे अपने फायदे के तहत बोल रहा है और चुप है, इस बात को जरा आप देखिए। विनेश फोगाट के अगर वाकई दावों में सच्चाई है और वाकई उनके साथ में हुआ है तो निश्चित तौर पर इस वक्त जो सबसे बड़ी विक्टिम है वो है विनेश फोगाट, और पूरे देश को और हम सबको विनेश फोगाट के साथ खड़ा होना चाहिए, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं होना चाहिए। उनके साथ में वाकई गलत हुआ है, अगर ऐसा सचमुच हुआ है तो, लेकिन उनकी बहन कहां पर खड़ी है? उनको घर जाकर के सबसे पहले अपनी बहन से पूछना चाहिए कि क्या पार्टी उनके लिए इतनी बड़ी हो गई है कि वो ना अपनी साथी खिलाड़ी के तौर पर उनका बचाव कर पा रही, उनके साथ खड़ी हो पा रही, ना अपनी बहन के तौर पर। और दूसरी बात, क्या ये सब कुछ जो है इसलिए हुआ है कि बृजभूषण ने अपनी सरकार के ऊपर धावा बोल दिया था, इसलिए जो है ये पूरा रणनीति के तहत कोई और तीसरा गेम करवाया जा रहा है? बहुत सारी चीजें हैं। और कहां पर है स्मृति ईरानी और कहां पर है अनुराग ठाकुर, ये सवाल मैं एक बार फिर से पूछूंगा। तो बहरहाल वीडियो को शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए, बहुत बड़ी खबर है, बहुत जरूरी खबर है। आसान भाषा में कई सारे पहलू कम समय में मैंने पूरे टटोल कर, खंगाल कर, समेट कर आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। आप लोगों तक पहुंचाइए, शेयर कीजिए खूब इस खबर, इस खबर को। और आप जो भी समझते हैं, जो भी सोचते हैं, मानते हैं, वो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे जरूर बताइए। और इसी तरह तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे कोई, कोई खबर, खबर हम अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।